नमस्ते छात्रों, हमेशा की तरह मेरी कक्षा में आपका बड़े प्यार से, तहे दिल से स्वागत है। रयत शिक्षण संस्था Satara, Rayat online school education रोज प्रकल्प 2021-22 के लिए सदगुरु गाड़गे महाराज कॉलेज कराड़ से मैं अध्यापिका माधुरी सावंत, कक्षा ग्यारहवीं विषय हिंदी लेकर आई हूँ। आज मैं आपको चौदहवा पाठ ही, लेकिन उसका बचा हुआ हिस्सा हिंदी में उज्जवल भविष्य की संभावनाएँ। डॉक्टर दामोदर खड़से जी ने लिखा हुआ है ये पाठ। इस पाठ में आप लोगों को मैंने बता दिया है, लेखक का परिचय दे दिया है तथा पाठ शीर्षक के बारे में बता दिया है कि जब हम हिंदी विषय में अध्ययन करते हैं मतलब ग्रेजुएशन के लिए, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, एम फिल पीएचडी के लिए, नेट सेट के लिए तथा आगे और भी अलग अलग परीक्षाएँ हिंदी में हम देकर हम अपने पैरों पर खड़े हो सकते हैं क्या? जीवन यापन का साधन हो सकता है क्या? हम अपनी उपजीविका उस पर चला सकते हैं क्या? ऐसे जो छात्रों के मन में उठने वाले सवाल है, उन सवालों के उत्तर दामोदर खड़से जी ने आप लोगों के सामने इस पाठ के माध्यम से दिया है। लेखक का परिचय छात्रों मैंने पहले ही तासिका में दे दिया है, फिर भी आप लोगों के सामने ये प्रपट्ट है, उसमें और एक बार किताब में और अच्छी तरह से आप देख पढ़ सकते हैं। भाषण विधा में जो कि जनमानस को अपने विचारों से अवगत कराने का सबसे सशक्त माध्यम है भाषण। ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया था। बार बार मैं इसलिए आप लोगों को बताने जा रही हूँ क्योंकि भाषण विधा, भाषण करना ये भी एक कला है। इस कला का उद्देश्य क्या होता है तो सामने बैठे हुए श्रोताओं पर अपने विचारों से प्रभावित करना होता है। सामने बैठे बैठे वाले, बैठने वाले या बैठे हुए जो श्रोता है, उन श्रोताओं को अपने विचारों से प्रभावित करना यही भाषण विधा की कला है, यही उद्देश्य है। पाठ परिचय में मैंने आप लोगों को दे दिया है कि एक बड़े से भाषण का छोटा सा हिस्सा आप लोगों के सामने रखा हुआ है। रक्षा विभाग में अनुसंधान और विकास का काम बड़ी मात्रा में होता है। अब रक्षा विभाग के अन्वेषक अपने शोध पत्र हिंदी में तैयार करते हैं। विविध रिपोर्ट, प्रकाशन और शोध कार्य हिंदी में होते हैं। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की परीक्षाओं का माध्यम भी हिंदी में है।
पुलिस, प्रशासन, वित्त, रक्षा, रेल आदि क्षेत्रों के लिए भी दी जाने वाली परीक्षाएँ हिंदी में होती है। कई उम्मीदवारों ने आईएएस की परीक्षा हिंदी माध्यम से उत्तीर्ण की है। कहने का मतलब क्या है छात्रों, लेखक ये बताना चाहते हैं कि कोई ऐसा विभाग नहीं बचा है, उसमें रक्षा विभाग भी पीछे नहीं है। उसमें नए नए अनुसंधान होते हैं, मतलब संशोधन होते हैं, नई नई बातें उसमें निर्माण होती है, सृजनता आ जाती है। तब उसमें जब अन्वेषक होता है, मतलब संशोधन करता होता है, वो क्या करता है, अपना शोध निबंध या अपने जो रिपोर्ट है वो जो प्रकाशित करना चाहता है, उसके लिए हिंदी भाषा का अवलंब करता हुआ दिखाई देता है। तथा आजकल जो कि स्पर्धा स्पर्धा परीक्षाओं का ज़माना है, तो इस ज़माने में जो यूपीएससी की परीक्षा होती है, संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा होती है, उस वक्त आप लोगों को हिंदी माध्यम लेकर इम्तिहान दे सकते हैं। आजकल अनेक भाषाओं का उसमें सम्मिलित सम्मिलित किया किया गया है, फिर भी पुलिस है, प्रशासन, वित्त, रक्षा, रेल आदि क्षेत्रों के लिए भी जो परीक्षा दी जाती है वो आप हिंदी माध्यम लेकर, हिंदी भाषा लेकर आप उत्तीर्ण हो सकते हैं। ऐसे कई उम्मीदवार हैं आजकल जो कि आईएएस की परीक्षा हिंदी माध्यम से उत्तीर्ण हो चुके हैं। मैं आपका ध्यान इस ओर आकर्षित करना चाहूँगा कि विधि क्षेत्र यानी कि वकील, न्याय, इस क्षेत्र में भी हिंदी का व्यापक उपयोग हो रहा है। न्यायालयों में हिंदी के उपयोग के लिए प्रावधान किया गया है। जिला और ग्रामीण न्यायालयों में हिंदी और भारतीय भाषाओं का उपयोग किया जा रहा है। संसद की कार्यवाही हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में होती है। विधि मंत्रालय ने विधि शब्दावली का निर्माण कराया है। इससे विधि क्षेत्र में शब्दों की एकरूपता सुनिश्चित करने में भी सहायता हो रही है। अब देखिए, यहाँ मैं आप लोगों को फिर से समझाऊंगी कि विधि क्षेत्र यानी कि न्यायालयीन क्षेत्र तथा वकील, वकालत जहाँ पे होती है, लोग करते हैं, हर जगह पे आजकल दो भाषाओं का ज़्यादातर उपयोग करने के लिए उन्होंने कहा है। तो हिंदी भाषा का भी व्यापक उपयोग वहाँ पे हो रहा है। न्यायालय में हिंदी के उपयोग के लिए अनिवार्य किया गया है। जिला और ग्रामीण न्यायालयों में हिंदी और भारतीय भाषाओं का भी उपयोग किया जा रहा है। संसद की कार्यवाही हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों भाषाओं में ही होती है। विधि मंत्रालय ने विधि शब्दावली का निर्माण भी कराया। मतलब अलग अलग जैसे आप लोगों को मालूम है कि पारिभाषिक शब्द जैसे है, आप लोगों के लिए अध्ययन के लिए अलग अलग विभागों में, पांच विभागों में उसे बांट दिया है। मतलब संगणक को लेकर, विधि को लेकर, जो शब्द कार्यालयीन पत्र व्यवहारों को लेकर जो कुछ शब्दों की निर्मित हो चुकी है। इसी तरह से न्याय विभाग में भी आजकल अलग अलग शब्दों का इस्तेमाल किया जाने लगा है। तकनीकी क्षेत्र में भी हिंदी ने अब प्रवेश कर लिया है। अंतरिक्ष विभाग, परमाणु विभाग, ऊर्जा, रसायन और उर्वरक विभाग, जलपोत परिवहन विभाग, भारी उद्योग जैसे नितांत तकनीकी क्षेत्र हिंदी का प्रयोग होने लगा है। इस क्षेत्र में विशेषज्ञों की निपुणता का उपयोग तेज़ी से बढ़ रहा है। संगणक के आगमन के साथ प्रयोजन मूलक हिंदी की आवश्यकता बढ़ती जा रही है। इसमें मूलतः आलेखन, टिप्पणी, पत्राचार, शब्दावली का निर्माण तथा अनुवाद विषयक उपयोगिता हर क्षेत्र में देखी जा सकती है। गूगल में किए गए अनुवाद के विविध उपयोग जन जन तक पहुँच रहे हैं। मोबाइल, लैपटॉप, टैब आदि में हिंदी का प्रयोग अपनी जगह बना चुका है। विभिन्न विभागों में अब हिंदी माध्यम से तकनीकी विषयों का प्रशिक्षण दिया जाने लगा है। पारिभाषिक शब्दावली का कार्य भी बड़े पैमाने पर चल रहा है। हमने अब तक विभिन्न क्षेत्रों में अंग्रेज़ी शब्दावली का ही प्रयोग किया है। अब देखिए, हम आगे चलकर आप लोगों को बताना चाहते हैं जो इस पाठ में दे दिया है, तकनीकी क्षेत्र यानी कि टेक्निकल क्षेत्र वो विभाग, उसमें भी आजकल हिंदी ने प्रवेश कर लिया है। अंतरिक्ष विभाग यानी कि अंतराल में परमाणु ऊर्जा विभाग, रसायन और उर्वरक विभाग, जलपोत परिवहन विभाग जैसे भारी उद्योग जैसे नितांत तकनीकी क्षेत्र में आजकल हिंदी का उपयोग होने लगा है। इस क्षेत्र में विशेषज्ञों की निपुणता का उपयोग तेज़ी से बढ़ रहा है।
जैसे ही ये संगणक आ चुका है, इस संगणक पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है। जैसे मैं छात्रों, आप लोगों को ये बात बता दूँ कि आप सभी छात्रों के पास स्मार्टफोन है। इस स्मार्टफोन को ख़रीदने के बाद आप जब भाषा का चुनाव करते हैं, उसमें मराठी होती है, हिंदी होती है, अंग्रेज़ी होती है, या आप जिस क्षेत्र की भाषा को जानते हैं, जो भाषा समझते हैं, उसी भाषा में आप लोग समाचार पढ़ना चाहते हैं, वो जानकारी हासिल करना चाहते हैं। जब नया नया लैपटॉप, नया नया मोबाइल खरीदते हैं, तब भाषा का चुनाव, कोई एक ऐप एक आध खरीदना है, डाउनलोड करना है, तो आप लोगों को अपनी जानकारी देते समय उस वक्त आप लोगों को कौन सी भाषा में वह जानकारी आप प्रस्तुत करना चाहते हैं, उपलब्ध करना चाहते हैं, ये पहले पूछा जाता है। उस वक्त आप भी अपने मोबाइल पर, अपने लैपटॉप पर, अपने टैब पर उस भाषा का ही चुनाव करते हैं। मतलब देखिए कि आजकल हिंदी का बोलबाला है। इसमें मूलतः आलेखन, टिप्पणी, पत्राचार, शब्दावली का निर्माण तथा अनुवाद विषयक उपयोगिता हर क्षेत्र में देखी जा सकती है। आप लोगों को मालूम है कि टेलीविज़न पर आप लोग हिस्ट्री चैनल देखते हैं, डिस्कवरी चैनल देखते हैं, छोटी छोटी डॉक्यूमेंट्रीज होती है, या आज फिल्में भी आप लोग देखते हैं। जब टीवी शुरू हो जाता है, आप लोगों को हिंदी, मराठी अनेक सारे भाषा के चैनल दिखाई देते हैं, लेकिन ज़्यादातर जैसे कार्टून चैनल भी आप लोग देखते हैं, लेकिन देखिए कि या कमेंट्री, आप क्रिकेट की कमेंट्री भी सुनना चाहते हैं तो उसमें भी आप लोगों को दिखाई देगा कि आप लोग मराठी के अलावा, अंग्रेज़ी के अलावा हिंदी में ज़्यादा पसंद करना चाहते हैं या देखना चाहते हैं। कमेंटेटर की बात आप लोगों को हिंदी में अच्छी लगती है, या कोई कार्टून हिंदी में अच्छा लगता है, या फिर आप लोगों को जो कोई दक्षिण भारत की फिल्में हैं वो अनुवादित होकर आप लोगों के सामने आ जाती है तो वह हिंदी में देखना आप पसंद करते हैं। मतलब देखिए कि हिंदी आजकल हर जगह पे पहुंच चुकी है, हर क्षेत्र में देखी जा सकती है। गूगल में किए गए अनुवाद के विविध उपयोग जन जन तक पहुंच रहे हैं। मोबाइल है, लैपटॉप है, टैब आदि में हिंदी का ही प्रयोग अपनी जगह बना चुका है। विभिन्न विभागों में अब हिंदी माध्यम से तकनीकी विषयों का प्रशिक्षण भी दिया जाने लगा है। पारिभाषिक शब्दावली का कार्य भी बड़े पैमाने पर, मतलब बड़े तौर पर चल रहा है।
जल्दबाजी में चल रहा है, जल्द गति से चल रहा है। हमने अब तक अनेक विभागों में अंग्रेज़ी शब्दों का ही इस्तेमाल करना शुरू किया था, लेकिन देखिए धीरे धीरे विधि विभाग है, शैक्षणिक विभाग है, कार्यालयीन कागज़ों पर कागज़ों का पत्र व्यवहारों का उत्तर देते समय उसके लिए कौन कौन से अलग अलग शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए, ऐसे पारिभाषिक शब्दों का अपने अपने क्षेत्रों के लिए अलग अलग शब्दों का शब्दों की निर्मित होने लगी है। आज हर क्षेत्र में सामान्य जन को समझने समझाने के लिए हिंदी पारिभाषिक शब्दावली के निर्माण की आवश्यकता महसूस की जा रही है। इसलिए इस शब्दावली को तैयार करने का काम बड़ी तेज़ी से चल रहा है। इस क्षेत्र में अनेक विद्वान कार्यरत हैं। जैसे जैसे प्रौद्योगिकी विकसित होती जाएगी, वैसे वैसे इसकी आवश्यकता बढ़ती जाएगी। आप अपनी योग्यता, कौशल तथा ज्ञान के आधार पर इस क्षेत्र में रोज़गार के अवसर पा सकते हैं। भारत सरकार के विविध कार्यालयों, बैंकों, बीमा कंपनियों, उपक्रमों में हिंदी का अधिकतम प्रयोग हो रहा है। मतलब देखिए कि आजकल ये जो बीमा कंपनियाँ हैं, अपने विज्ञापनबाजी करते समय टेलीविज़न हो, मोबाइल हो, हर जगह पे वह हिंदी भाषा का उपयोग करते हैं। उनके जो बीमा एजेंस एजेंसियाँ एजेंट लोग होते हैं तो वो एजेंट लोग भी अंग्रेज़ी में तथा हिंदी में जो आवेदन पत्र है वह भरते हैं। मतलब देखिए कि हर जगह पे आजकल यह हिंदी ऐसी कौन सी जगह नहीं है जहाँ पे हर क्षेत्र में विद्वान भी कार्य करने लगे हैं। जैसे जैसे उद्योगों की बढ़ती हुई तादाद दिखाई दे रही है, वैसे वैसे हिंदी की हिंदी के प्रशिक्षक भी बढ़ते जा रहे हैं। इसकी आवश्यकता बढ़ती जाएगी। आप अपनी योग्यता, कौशल तथा ज्ञान के आधार पर अलग अलग क्षेत्र में रोज़गार की उपलब्धियाँ प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, आप जानते हैं कि आज सेवा क्षेत्र में अनेक रोज़गार उपलब्ध है। इन सभी सेवा क्षेत्रों में भी हिंदी का प्रयोग अब सामान्य बात है। दवाई कंपनियाँ अब अपनी दवाइयों से संबंधित सूचनाएँ हिंदी में देने लगी है। जन सेवा से संबंधित उपयोग की वस्तुओं की पैकिंग पर आवश्यक जानकारी अब हिंदी में होती है। रेल, टेलीफोन, बैंक, बीमा, शेयर मार्केट आदि से संबंधित कार्य जानकारियाँ हिंदी में दी जाने लगी है। अब देखिए छात्रों, लेखक आप लोगों को और एक बात बताना चाहते हैं कि जहाँ कौन सी ऐसी सेवा बची हुई है, वो सेवा है जो सेवा मतलब जहाँ आप लोगों को जब दवाइयाँ, आरोग्य सेवा जिसे कहेंगे कि वहाँ पर भी आप मेडिकल में चले जाते हैं दवा खरीदने के लिए। डॉक्टर की सलाह के अनुसार, उनकी सलाह के बिना जब कोई दवा खरीदते हैं तो उस दवा के बोतल पर जो जानकारी आप लोगों को दी जाती है, वह हिंदी में होती है, अंग्रेज़ी में होती है, मराठी में होती है। अब ऐसी, ऐसा भी सेवा क्षेत्र है जहाँ पे हिंदी भाषा का उपयोग ज़्यादातर कंपनियाँ करने लगी है। जनसेवा से संबंधित उपयोग की वस्तुओं की पैकिंग पर आवश्यक जानकारी अब हिंदी में होने लगी है। रेल हो, टेलीफोन हो, बैंक है, बीमा, शेयर मार्केट आदि से संबंधित कार्य तथा जानकारियाँ अब हिंदी में ही दी जाने लगी है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लगभग 127 देशों के विश्वविद्यालयों में हिंदी पढ़ाई जाती है। दुनिया के लगभग सभी देशों में हमारे दूतावास है। इसी तरह दुनिया के तमाम देशों के दूतावास हमारे देश में हैं। कई दूतावासों में अब हिंदी विभाग की स्थापना हो चुकी है। इस विभाग में हिंदी अधिकारी, हिंदी अनुवादक, हिंदी सहायक जैसे पद होते हैं। इस विभाग द्वारा देश विदेश से संबंधित जानकारी, घटनाएँ, स्थितियाँ आदि को हिंदी में भी तैयार किया जाता है और भारत के विदेश मंत्रालय को भेजा जाता है। इन पत्राचारों, समाचारों, रिपोर्टों में हिंदी का उपयोग होता है। इस तरह हिंदी विशेषज्ञों की मांग निरंतर बढ़ती जा रही है। देखिए छात्रों, यहाँ लेखक बताना चाहते हैं कि सिर्फ हमारे भारत देश में ही यह हिंदी नहीं चलती है, बल्कि अनेक सारे विश्वविद्यालयों में, जैसे ममता कालिया जापान टोक्यो विश्वविद्यालय चली गई थी, उस वक्त वहाँ पे वे हिंदी भाषा के सम्मेलन में जब अपने कुछ साथियों के साथ भारत के नेतृत्व करने के लिए गई थी, उस वक्त उन्होंने देखा कि हमारे भारत की अनेक सारी भाषाएँ हैं, क्षेत्रीय भाषाएँ हैं, जहाँ जापान में उस विश्वविद्यालय में अलग अलग विभागों में उन सभी भाषाओं का अध्ययन किया जाता है। इसी तरह से मैंने एक उदाहरण देते समय आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि दुनिया के लगभग सभी देशों में हमारे दूतावास है, बाहर के दूतावास यहाँ है, अपनी भाषा में उनको समझाने का, उनकी भाषा का यहाँ अनुवाद करके यहाँ के लोगों तक, समाज तक पहुँचाने का काम इस विभाग में हिंदी के अलग अलग ओहदे होते हैं। मतलब अधिकारी है, अनुवादक है, सहायक है, ऐसे पद जो होते हैं, ऐसे पदों की नियुक्ति के लिए आप लोगों के पास अगर हिंदी भाषा अस्खलित रूप से, मानक वर्तनी की रूप से आप अच्छी तरह से प्रस्तुत कर सकते हैं। अध्ययन आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह से किया है तो देश विदेश से संबंधित सारी जानकारी, घटनाएँ तथा स्थितियों का लेखा जोखा आप हिंदी के माध्यम से तैयार करके भारत के विदेश मंत्रालय को भेज दिया जाता है। और इन पत्राचारों, समाचारों, रिपोर्ट में हिंदी का उपयोग होता है। इस तरह हिंदी विशेषज्ञों की मांग निरंतर बढ़ती जा रही है। देखिए छात्रों, अब तक मैं आप लोगों को हिंदी में उज्जवल भविष्य की संभावनाएँ इस पाठ में, इस पाठ के मैंने तीन हिस्से बनाए हैं, चार हिस्से बनाए, लेकिन तीन हिस्से आप लोगों के सामने प्रस्तुत किए हैं। थोड़ा सा आप लोगों को कठिन लगता है, लेकिन देखिए बच्चों, इसमें कुछ कठिन महसूस मत करो, बल्कि हिंदी विषय प्राप्त करने के बाद, उसका अध्ययन करने के बाद हम अपने मन में जो अनेक सवाल, अनेक सारे सवाल हमारे मन में जो उठते हैं, उन सभी सवालों के उत्तर लेखक ने आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने का बहुत अच्छी तरह से प्रयत्न किया है। धन्यवाद।